Hello friends, Mani Tips channel पर आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज के इस video में हम बात करने वाले हैं कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो प्रेगनेंसी की न्यूज़ हमें कब दूसरों को नहीं बतानी चाहिए और ये न्यूज़ हमें किसको नहीं देनी चाहिए। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। अगर वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। देखिए, आज से ही नहीं, काफ़ी टाइम पहले से ऐसा बड़े बुजुर्गों का मानना है कि प्रेगनेंसी की खबर हमें शुरुआत में सबको नहीं बतानी चाहिए। शुरुआती तीन महीने आपको यह न्यूज़ किसी को भी नहीं देनी चाहिए। कोई अगर पूछे भी तो आपको इस बात पर रिएक्ट नहीं करना है और अपनी तरफ से कुछ भी नहीं बताना है, क्योंकि प्रेगनेंसी की न्यूज़ ज़्यादा दिन तक छिप नहीं पाती है और एक ना एक दिन ये न्यूज़ सबको अपने आप ही पता चल जाती है। तो जो शुरुआत के तीन महीने हैं, यानी जो आपका फर्स्ट ट्राइमेस्टर है, वो बेहद नाजुक होता है, बहुत ही क्रिटिकल होता है और उसमें आपको ज़्यादा सावधानियां रखनी पड़ती हैं और बहुत ही संभल के रहना पड़ता है, क्योंकि फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी शुरुआती तीन महीने में miscarriage होने की संभावना सबसे ज़्यादा होती है। इसलिए आपको उस पीरियड पर अपना सबसे ज़्यादा ध्यान रखना है और ये न्यूज़ किसी को भी आपको नहीं बतानी होती है। फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आपको कई प्रॉब्लम भी फेस करनी पड़ सकती है, जैसे वीकनेस, मॉर्निंग सिकनेस, हल्का सा सर दर्द या हल्का फुल्का फीवर भी आपको आ सकता है। अब बात करते हैं कि ये न्यूज़ हमें शुरुआत में किसको नहीं बतानी चाहिए। देखिए, अगर आप वर्किंग हैं, किसी ऑफिस में काम करती हैं, तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर में आप ये न्यूज़ किसी को भी ना दें। इसके अलावा आप अपने आस पड़ोस, अगल बगल में भी किसी को भी अपनी प्रेगनेंसी की न्यूज़ मत दीजिए शुरुआती महीनों में, क्योंकि हम नहीं जानते हैं कि अगले के मन में या किसी और के मन में क्या चल रहा है। और एक बार जब आपका ये तीन महीने निकल जाएंगे तो इसके बाद आप सेफ प्रेगनेंसी की ओर अपना कदम बढ़ा लेती हैं और आपका जो डेंजर जोन होता है वो ख़त्म हो जाता है। और इसके बाद आपको कुछ भी छुपाने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि फोर मंथ से आपका बेबी बम्प ही सब कुछ बोल देता है। और अगर आपने शुरुआत में ही सबको बता दिया तो बेवजह आपको किसी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ सकता है, जिससे आपके और आपके बेबी को नुकसान पहुंच सकता है। तो प्रेगनेंसी की न्यूज़ शुरुआत में आप सबसे पहले आप अपने पार्टनर को दीजिए, अपनी मदर या मदर इन लॉ को बताइए और जो भी आपके क्लोज़ फ्रेंड या क्लोज़ रिलेटिव हैं जो आपके लिए अच्छा चाहते हैं, अच्छा सोचते हैं, केवल उन्हीं को बताइए। क्योंकि ऐसा माना जाता है कि तीन महीने अगर आपने ये बात किसी को नहीं बताई तो प्रेग्नेंट लेडी को आगे ज़्यादा प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ती हैं। तो फर्स्ट ट्राइमेस्टर यानी शुरुआती महीने में आप अपना ज़्यादा ध्यान रखिए, ज़्यादा ख्याल रखिए, न्यूट्रिशियस खाना खाइए, फ्री माइंड से रहिए टेंशन फ्री रहिए, कोई भी स्ट्रेस मत लीजिए, हमेशा पॉजिटिव सोचिए, खुश रहिए। टाइम से डॉक्टर के पास जाइए, टाइम से मेडिसिन लीजिए, अपना रेगुलर चेकअप और अल्ट्रासाउंड कराते रहिए और अपनी प्रेगनेंसी को एंजॉय करिए। तो आई होप ये वीडियो हर एक प्रेग्नेंट लेडी तक पहुंच गया होगा। जितनी भी महिलाएं प्रेग्नेंट हैं उन तक ये मैसेज पहुंचाना बहुत ही ज़रूरी था, क्योंकि अर्ली स्टेज यानी अर्ली प्रेगनेंसी में हम कुछ ऐसी मिस्टेक कर देते हैं जिससे कि miscarriage होने के चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इन सब बातों का आप ज़रूर से ध्यान रखिए शुरुआती महीनों में। तो आज के लिए इतना ही। आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो प्लीज़ इसको लाइक करिए, जितना हो सके इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा प्रेग्नेंट लेडीज़ के साथ शेयर करिए। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते वक्त बेल आइकन ज़रूर हिट करिएगा, जिससे कि मैं फ्यूचर में कोई भी वीडियो डालूँ तो उसकी नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिल जाए। तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, thanks for watching.